वरुण गांधी के लिए राहुल गांधी ने खोल दिये कॉंग्रेस के दर्वाजे केदारनाथ में वरुण और राहुल के बीच फे मलाखात राहुल ने दे दिया वरुण गांधी को कॉंग्रेस पे आने करे होता वरुन गांधी को लेकर अब तक दावा किया जा रहा था कि वो सबाजवादी पार्टी में शामिल हो सकते हैं वरुन के डिमपल यादो से कई बार इसे लेकर मुलाखात हो चुकी थी सपा अध्यक शखलेश शादो ने भी वरुन को सपा में शामिल करने के लिए हाली जंडी दे दी थी उन्हें पिलिभीत सीथ से सपा उमीदवार बनाये जाने का एलान भले ही न किया गया था लेकिन पिलिभीत के सपा नेताओं को मैसेज दे दिया गया था कि वरुन ही सपा के उमीदवार होंगे और इसका असर भी दिखाई दे रहा था वरुन की सभा में सपा के कारेकरता भी बढ़ चल कर हिस्सा ले रहे थे लेकिन अब वरुन गांदी को लेकर ख़वार आ रही है कि वो सपा नहीं बलकि कौंगनेस में शामिल हो रहे है और अपने इस प्लान को लेकर उन्होंने सपा नेताओं को सब कुछ बता दिया है दरसल जो खबरे आ रही हैं उसमें तावा किया जा रहा है कि राहुल गूर्णि तीन दिन के कیधर नाथ यातरा पर थे अंतिम दिरोर ने बाबा किधर नाथ काविशे किया और इसके बाद दिल्ली लोडगे लेकिन दिल्ली बापसी से पहले राहूल गांदी ने अपने भाई वरुन गांदी से बलाखात की है राहूल और वरुन के बलाखात के खबरों से सियासी गलियारों में सलसनी फैल गई है दरसल इससे पहले जब राहुल गांदी से इस साल की शिर्वात में भारत ज्रोयात्रा के दौरान सवाल किया गया था क्या वरुन गांदी को कॉंग्रेस में शामिल करेंगे तो राहुल गांदी ने वरुन को कॉंग्रेस में लेने से साफिंग कार कर दिया था राहुल ने कहा था कि वरुन गांधी की विचारधारा संग की विचारधारा है इसलिए उनसे गले मिल सकता हूँ लेकिन वरुन को कॉंग्रेस में जगे नहीं दी जाएगी लेकिन वरुन की जरूरत कॉंग्रेस को है इस बात को लेकर यूपी के कांग्रेसी एकमत थे और शायद अब राहूल गांदी भी यूपी कांग्रेस के दबाओ वे वरून को कांग्रेस में शामिल करने के लिए तैयार हो गए है बसे कहा जा रहा है कि राहूल गांदी को वरून के प्रति नरम रुक अपनाने के लिए प्रियंका गांदी ने तयार किया है प्रियंका गांधी और राहूल गांधी के बीच काफी अच्छे संबंद है और कहा जाता है कि वरूल सबसे ज़ादा बात प्रियंका गांधी सही करते हैं और प्रियंका गांधी नहीं वरूल गांधी के फ़िलिये कॉंग्रेस का दर्वाजा खुलवाया है और अब के दारनाथ में राहूल गांदी और वरॉल गांदी के बीच हुए मलाकातों के खबरे से भी साफ हो गया है कि राहूल गांदी ने भी वरॉल गांदी को कौंग्रेस में सामिल किया जाने को लेकर हरी जंडी देती है साफ हो गया है कि वरोण गांदी अप पीली भीट से कॉंग्रेस उम्मीदवार की रूप में चुनौल अर सकते हैं वो लोकसभा चुनौल के एलान के बाद कॉंग्रेस से दस्ता लेंगे वरोण गांदी भी अपने परिवार साथ के दारनात पहुंचे थे और बाबा के दारनात से मुलाकात से पहले वो राहूल गांदी से मिले इस बीच वरोण गांदी के डिमपल यादों के साथ मुलाकात की खबरे हैं जो बता रही हैं कि उन्होंने सपाचीफ अखली शादों तक भी मैसेज पहुचा दिया है कि वो अब सपाचीफ के जगा कॉंगरेस में शामिल होने की तयारी कर चुके हैं दरसल वरोण गांदी को सपाचीफ के साथ की भी जरूरत है उन्हें आयसास है कि इस समय बीजेपी को अकेले नहीं रोक सकते हैं और अगर वरोण गांदी कॉंगरेस में शामिल होते हैं तो इससे सपाचीफ अखली शादों नाराज भी हो सकते हैं जो वरोन को सफा में शामिल किया जाने की पुरी तयारी कर चुके थे और इसी के चलते वरोन गांदी ने डिंपल से मुलाकात की और कहा जा रहा है कि अखलेश यादो ने भी वरोन गांदी के फैसले सहमती जताई है सपा की ओर से भी ये कहा गया है कि वरोन गादी अगर चाहें तो सपा में आ सकते हैं और अगर चाहें तो कॉंग्रेस में शामिल हो सकते हैं दरसल राजनीत से अलग वरोन और अखलेश के बीच दोस्ती भी मानी जाती है और इस सबें दोनों कोई एक दूसरे की भी जरूरत है वरोर रिपोर्ट दनावदरपर नियूज